नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता समाचार, जनता के लिए जनता की आवाज। तो आइए खबरों का सिलसिला जारी रखते हैं।
जनता दल यूनाइटेड जबलपुर के जिला कार्यालय में आज स्वतंत्रता सेनानी समाजवादी चिंतक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी की पुण्यतिथि मनाई गई। इस अवसर पर जनता दल यूनाइटेड प्रदेश अध्यक्ष सूरज जायसवाल ने कहा कि राम मनोहर लोहिया सिर्फ समाजवादी विचारधारा के ही नहीं, बल्कि उनके प्रचारक भी थे। नेपाल, बर्लिन समेत अनेक देशों में उन्होंने समाजवादी विचारधारा के फैलाव के लिए न सिर्फ लोगों को जोड़ा, बल्कि अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। उन्होंने अपनी सोशलिस्ट विचारधारा में से कभी समझौता नहीं किया और हमेशा राजतंत्र का विरोध किया। नेपाल में राणाशाही के खिलाफ उन्होंने नेपाली सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया। वहीं गोवा के स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन में सबसे पहले भाग लिया। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी का मानना था, लोकतंत्र में कभी भी सत्ता बल, बाहुबल और धन बल का प्रयोग नहीं होना चाहिए। आज लोहिया जी की विचारधारा वर्तमान परिस्थिति में सबसे ज्यादा प्रेरणादायक है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी लोहिया जी के मंशा अनुरूप ही शासन चला रहे हैं और दलित, अति दलित, पिछड़े, अति पिछड़े वर्ग के लोगों को उत्थान के लिए काम कर रहे हैं। कार्यक्रम में जिला अध्यक्ष सुभाष जायसवाल ने इस बात का संकल्प दोहराया कि लोहिया जी की नीतियों के अनुरूप संघर्ष किया जा सकता है। जदयू कभी भी लोहिया जी को दिखाए हुए मार्गों से नहीं हटेगा, न ही समझौता करेगा। कार्यक्रम में श्री सुभाष जायसवाल, मोहन दुबे, इमाम खान, महिला विंग के अध्यक्ष गंगा केसरवानी, शबनम मीना विनोदिया, रोशन भाईजान आदि उपस्थित। आज जबलपुर के पुलिस ग्राउंड में एक श्रद्धांजलि सभा का आयोजन हुआ, जिसमें दो पुलिस अधिकारियों, खितौला प्रभारी गोपाल सिंह जगेत और एसआई पंचम सिंह की कोरोना के कारण हुई मृत्यु पर शोक प्रकट किया गया और श्रद्धांजलि दी गई। इस अवसर पर police IG Bhagwat Singh Chauhan, SP Siddharth Bahuguna सहित आला अधिकारी मौजूद थे।
सर आज श्रद्धांजलि सभा आयोजित
हाँ, हमारे जबलपुर जिले में थाना प्रभारी खितौला टीआई श्री जगेत का कल सुबह चार बजे देहांत हो गया था और कल हमने लोगों ने हॉस्पिटल में ही उनको सलामी दे के, क्योंकि उनका गृह निवास बिस्सा में था, तो वहाँ सपरिवार उनके दाह संस्कार के लिए हमने एडिशनल एसपी।
संस्कारधानी में एक और कोरोना योद्धा जिंदगी से हार गया। सुबह सुबह यह दुखद खबर मिली कि एक पुलिस हवलदार की कोरोना वायरस से मृत्यु हो गई। यादव कॉलोनी चौकी में पदस्थ हवलदार अभय की कोरोना वायरस से मृत्यु हो गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार वह अस्पताल में पिछले पाँच दिनों से भर्ती थे। इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु की खबर से पुलिस विभाग में शोक की लहर है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने संपत्ति कार्ड लॉन्च किया है। इसमें छह राज्यों के सात सौ तिरसठ गांवों को लाभ मिल सकेगा। यह कार्ड ऋण लेने के लिए इस्तेमाल होगा।
आज मदन महल थाना अंतर्गत छोटी लाइन फाटक के पास बिजली सुधार में लगे एक मजदूर की करंट लगने से मौके पर मृत्यु हो गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जाँच शुरू कर दी है। बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव में भारत निर्वाचन आयोग ने मतदान के लिए ऐतिहासिक कदम उठाया है। प्रदेश में पहली बार ऐसा होगा, चुनाव में 80 वर्ष से अधिक आयु वाले दिव्यांग मतदाताओं को पोस्टल बैलेट से अपने मतदान की सुविधा देने की इजाजत दी गई है। निर्वाचन आयोग का यह फैसला 16 जिलों की इकहत्तर विधानसभा सीटों में आयोजित किए जाने वाले पहले चरण के मतदान की नामांकन प्रक्रिया के पहले आया है। इतना ही नहीं, निर्वाचन आयोग ने यह घोषणा की है, कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर बिहार के अलावा उन सभी राज्यों में भी यह सुविधा जारी रहेगी जहाँ पर उपचुनाव होने वाले हैं। निर्वाचन आयोग द्वारा सोमवार को जारी एक बयान में कहा गया कि चुनाव में लगे बूथ स्तर के अधिकारी इस काम के लिए अगले दो चरणों में बिहार के करीब 12 लाख वोटर्स के घरों का दौरा करेंगे। वहीं फिलहाल पहले चरण में इकहत्तर विधानसभा सीटों के लिए बावन हजार से ज्यादा वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांग श्रेणी के मतदाताओं ने पोस्टल बैलेट के जरिए अपना वोट देने का विकल्प चुना है। निर्वाचन आयोग के मुताबिक पहले चरण के लिए बावन हजार से ज्यादा मतदाताओं ने पोस्टल बैलेट के जरिए अपना वोट देने का विकल्प चुना है। इन सभी मतदाताओं को पूर्व सूचित तिथि पर रिटर्निंग अधिकारी द्वारा उचित सुरक्षा के साथ पोस्टल बैलेट मुहैया कराए जाएँगे। उत्तर प्रदेश के मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि परिसर का मामला एक बार फिर अदालत पहुँच गया है। सोमवार को श्री कृष्ण विराजमान की ओर से जिला अदालत में केस दायर किया गया। इसमें तेरह दशमलव तीन सात एकड़ जमीन पर दावा करते हुए मालिकाना हक मांगा गया। इसके साथ ही शाही ईदगाह मस्जिद को हटाने की मांग की गई है। अदालत में वकील हरिशंकर जैन व विष्णु जैन करीब दो घंटे की दलीलें रखी। इसके बाद अदालत ने अगली कार्रवाई के लिए 16 अक्टूबर की तारीख तय की है। वकील हरिशंकर जैन ने कहा कि अदालत ने हर पहलू को सुना और समझा है। 16 अक्टूबर को मामले की अगली सुनवाई होगी। लोअर कोर्ट का रिकॉर्ड तलब है। उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ समझौता एक फ्रॉड था। श्री कृष्ण जन्मभूमि का एक अच्छा खासा भूभाग मस्जिद ट्रस्ट को दे दिया गया, जो हिंदू के हितों के खिलाफ है। बता दें, इसके पहले 25 सितंबर को सिविल जज सीनियर डिवीजन कोर्ट में याचिका दायर की गई थी, जिस पर 30 सितंबर को सुनवाई के बाद सिविल कोर्ट ने याचिका खारिज कर दिया था। श्री कृष्ण विराजमान की ओर से एडवोकेट रंजना अग्निहोत्री ने बताया कि उन्होंने जिला जज मथुरा की अदालत में अपनी याचिका दायर की है। उन्होंने कहा, जिस जगह शाही ईदगाह मस्जिद खड़ी है उस जगह कारागार था जहां भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ इक्यावन में श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट बनाकर यह तय किया गया था कि यहाँ दोबारा भव्य मंदिर का निर्माण होगा और ट्रस्ट उसका प्रबंधन करेगा। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संघ नाम की संस्था का गठन किया गया। कानूनी तौर पर इस संस्था का को जमीन का मालिकाना हक हासिल नहीं था, लेकिन इसने ट्रस्ट के लिए तय सारी भूमिकाएँ निभानी शुरू कर दी। इस संस्था ने उन्नीस सौ चौसठ में पूरी जमीन पर नियंत्रण के लिए एक सिविल केस दायर किया, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ में खुद ही मुस्लिम पक्ष के साथ समझौता कर लिया। इसके तहत मुस्लिम पक्ष ने मंदिर के लिए अपने कब्जे की कुछ जगह छोड़ी और उन्हें मुस्लिम पक्ष के बदले उत्तर प्रदेश के हमीरपुर ज़िले में इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। यहाँ मकान का किराया न दे पाने पर मकान मालिक ने अपने बेटे और घर की महिलाओं के साथ मिलकर किराए से रह गई विधवा महिला को मार के साथ मारपीट की। इसके बाद महिला को पेड़ से बांधकर उसका सामान घर के बाहर फेंक दिया। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस ने पीड़ित महिला को मुक्त कराया। शहर कोतवाली अंतर्गत जेल तालाब इलाके में रहने वाली शोभा देवी के पति की मौत हो चुकी है। वह भागीरथ प्रजापति के मकान पर किराए पर रह रही थी। मेहनत मजदूरी करके शोभा देवी कोरोना काल में काम नहीं मिल पाने की वजह से कई महीनों से मकान का किराया नहीं दे पा रही थी, जिसके चलते रविवार को मकान मालिक के घर की महिलाओं ने शोभा देवी को जबरन मकान से निकालकर घर के बाहर पेड़ से बाँध दिया। उसकी गृहस्थी का सभी सामान बाहर फेंक दिया। घटना की सूचना पर घटना की सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने शोभा देवी को छुड़ाकर आज़ाद कराया। एएसपी संतोष सिंह ने बताया कि पीड़ित महिला की तहरीर पर मामला दर्ज किया गया है। चार महिलाओं को गिरफ़्तार किया गया है। बाकियों की तलाश जारी है। आरोपियों पर कड़ी कार्रवाई हो। कोरोना से स्वस्थ होने पर आज सोमवार 12 अक्टूबर को 101 व्यक्तियों को डिस्चार्ज किया है। वहीं बीते 24 घंटों के दौरान मिली 1121 सैंपल की परीक्षण रिपोर्ट में कोरोना के चौहत्तर नए मरीज़ सामने आए हैं। यहाँ डिस्चार्ज हुए 101 व्यक्तियों को मिलाकर जबलपुर में कोरोना संक्रमण से मुक्त होने वाले मरीजों की संख्या दस हो गई है। जबलपुर का रिकवरी रेट बढ़ के अब नब्बे दशमलव तीन नौ प्रतिशत हो गया है। कल रविवार शाम छह बजे से आज सोमवार शाम छह बजे तक बीते 24 घंटों के दौरान आए चौहत्तर कोरोना संक्रमितों को मिलाकर जबलपुर में कोरोना पॉजिटिव व्यक्तियों की संख्या 11,490 हो गई है। बीते 24 घंटे के दौरान दो व्यक्तियों की मृत्यु की खबर मिली है। जबलपुर में अब तक कोरोना से एक सौ चौरासी व्यक्तियों की जान जा चुकी है। जबलपुर में कोरोना के एक्टिव केस अब 920 हो गए हैं।
इस बुलेटिन में इतना ही। तो बने रहिए जनता समाचार के साथ, जनता के लिए जनता की आवाज।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, जनता समाचार। अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।